Hello everyone, good evening, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे। स्वागत है दोस्तों आपका SGI Competition Classes पे। मैं आपका मेंटोर रोहित कुमार। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि आज रामनवमी है। सबसे पहले रामनवमी की हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं। भगवान राम आपकी सारी मनोकामनाएं, सारा जो लक्ष्य गोल है ना, वो पूरा करे। सबसे पहले बताइए मेरी आवाज आप तक आ रही है? I am audible और नॉट? आप मुझे सुन पा रहे हैं क्या? आप मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? यस और नो बताना दोस्तों। सर बिल्कुल आपकी आवाज प्रॉपर तरीके से आ रही है। I am audible और नॉट? चलो मैं जरा बच्चों को शेयर कर दूं टेलीग्राम में ताकि और सारे बच्चों को पता चल सके, है ना। ऐसे तो सारे बच्चे आज व्यस्त होंगे कि कहाँ सर आज रामनवमी है और कहाँ आज क्लास करेंगे, लेकिन क्या करें, पढ़ाई एक ऐसी चीज़ है दोस्तों जो रेगुलर करनी पड़ती है। फेस्टिवल क्या है, फेस्टिवल आना जाना लगा है। और कहते हैं ना सर आपके पास जॉब है तो रोज़ फेस्टिवल है, पैसा है तो रोज़ फेस्टिवल है, और अगर पैसा नहीं है तो वो फेस्टिवल भी हमें बिल्कुल ऐसा लगता है कि कहाँ ये फेस्टिवल आ गया, क्योंकि फेस्टिवल है तो आपको खर्च करने पड़ेंगे। आप अपने लिए ना सही लेकिन घर वालों के लिए सही, और खासकर ये सोसाइटी है ना, वो जीने नहीं देती है। जो सोसाइटी है वो बिल्कुल जीने नहीं देती है, है ना। तो इसीलिए दोस्तों पढ़िए, मन लगाकर ज़बरदस्त तरीके से पढ़िए, तैयारी करिए और सिलेक्शन लीजिए। चलिए तो चलते हैं दोस्तों, शुरुआत करते हैं कि आज अपन जो मिशन बैच देख रहे हैं, मिशन वर्दी बैच है ना, खासकर GK GS mock test number five है। तो दोस्तों आप देखोगे पहला जो क्वेश्चन आपके सामने है ये रहा कि सर प्राचीन महाकाव्य है वो दो महाकाव्य है, शिल्पाधिकारम और मणिमेखलय, किस भाषा में लिखे गए थे, किस भाषा में रचा गया था। दोस्तों मैंने कई बार आपको पढ़ाया है कि जितने भी साउथ इंडिया के जो आ, मतलब महाकाव्य हैं या साउथ इंडिया की किताबें हैं, दक्षिण भारत की किताबें हैं, पुस्तकें हैं, बेसिकली देखोगे तो वहां आप कितने भाषा देखने को मिलेंगे, तीन चार भाषा हैं। चाहे अगर आप तमिल की बात करें, तमिलनाडु, तमिलनाडु की बात करें तो ये आपको यह तमिल देखने को मिलता है, है ना। अगर आप कर्नाटक की बात करें तो आपको कन्नड़ देखने को मिलता है। अगर आप आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की बात करें तो यहाँ आपको तेलुगु देखने को मिलता है। अगर आप केरल चले जाओगे तो आपको यहाँ मलयालम देखने को मिलता है। यानी दोस्तों ये चार राज्य, पांच राज्य हैं जो दक्षिण भारत में, इसके भाषा आप देख लो तो बेसिकली आपके भाषा क्या है, यही सब तो भाषा है चार पांच। तो दोस्तों शिल्पाधिकारम और मणिमेखलय की बात करें, ये किस भाषा में रचा गया था, ये तमिल भाषा में रचा गया था। ये क्लासिकल लैंग्वेज है दोस्तों, याद रखिएगा। ये क्या है दोस्तों, ये क्लासिकल लैंग्वेज है।
ये क्लासिकल लैंग्वेज है। और आपको याद होगा क्लासिकल लैंग्वेज की बात करें तो कुल मिलाकर क्लासिकल लैंग्वेज कितने हैं दोस्तों? छह क्लासिकल लैंग्वेज है। कौन कौन है सर? तो आपके सामने दोस्तों ये चार क्लासिकल लैंग्वेज है। एक आप कन्नड़ जोड़ दीजिए, पांच हो गया, और एक आप जोड़ दीजिए उड़िया, यानी कुल मिलाकर जो क्लासिकल लैंग्वेज है वो कितने क्लासिकल लैंग्वेज है? छह क्लासिकल लैंग्वेज है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आ जाइए आगे। भारत के किस गवर्नर जनरल की हैजा से मृत्यु हो गई और उन्हें उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में दफनाया गया था? Curzon, Hastings, Cornwallis, Bentinck. Question number two, which governor general of India died of cholera and was buried at Ghazipur in Uttar Pradesh? Bharat के किस गवर्नर जनरल की हैजा से मृत्यु हो गई और उन्हें उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में दफनाया गया? क्वेश्चन नंबर टू क्या होगा जरा बताइएगा। तो दोस्तों आप याद रखिएगा कि भारत में गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस हैं, जिनका मकबरा उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में है, जिनकी मृत्यु हैजा से हुई थी, जिनकी मृत्यु हैजा से हुई थी। <coughs> दोस्तों अगर हम एडिशनल की बात करें तो डॉक्टर कर्जन की बात करें, लॉर्ड कर्जन की बात करें, बहुत विवादित रहे हैं ये गवर्नर जनरल। क्यों विवादित रहे? क्योंकि दोस्तों बंगाल का विभाजन इन्हीं के समय देखने को मिलता है हमें। बंगाल का विभाजन हमें देखने को मिलता है इन्हीं के समय। कब हुआ था बंगाल का विभाजन? तो सर 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन हो जाता है दोस्तों। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन हो जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, बेंटिक की बात करें दोस्तों तो आपको याद होगा लॉर्ड विलियम बेंटिक जो ब्रिटिश भारत के, ब्रिटिश इंडिया के पहले गवर्नर जनरल हैं। क्या है दोस्तों? पहले गवर्नर जनरल है। क्या बच्चों? पहले गवर्नर जनरल। हम कहते हैं कि भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन है? हम क्या बोलते हैं? Lord William Bentinck. कैसे? आपको याद होगा सर 1833 का जो एक्ट आया था उस एक्ट से भारत के पहले governor general Lord William Bentinck माने जाते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन कहता है what are alkalis? Alkali क्या होते हैं? Bases that don't react with acids, bases that react with acids, bases that are not soluble in water, bases that are soluble in water. Question number तीन, अल्कली क्या होते हैं जरा बताइए कमेंट बॉक्स में। अल्कली क्या होता है? क्षार जो अम्लों से क्रिया नहीं करते, क्षार जो अम्लों से क्रिया करते हैं, क्षार जो पानी में घुलनशील नहीं होते हैं, क्षार जो पानी में घुलनशील होते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन दोस्तों क्या निकल कर आएगा जरा बताइएगा। What are alkalis? Alkali क्या है चलिए बताइए। What are alkalis? Alkali क्या है दोस्तों?
बताओ अल्कली क्या है? तो दोस्तों आपको याद होगा अल्कली की बात करें दोस्तों तो सर वैसा एसिड्स जो पानी में घुलनशील होते हैं that is called alkali, उसे हम अल्कली कहते हैं। उसे क्या कहते हैं दोस्तों? अल्कली कहते हैं, याद रखिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर चार कहता है what is the latitude of the Tropic of Cancer? कर्क रेखा का अक्षांश क्या होगा? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर, साढ़े तेईस डिग्री पूरब, साढ़े तेईस डिग्री पश्चिम। क्वेश्चन नंबर चार, what is the latitude of the Tropic of Cancer? कर्क रेखा का अक्षांश क्या है? दोस्तों आसान सवाल है कि कर्क रेखा आप देखोगे कि सर कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से एंटर करती है, यानी भारत का पोजीशन कहाँ है? तो इक्वेटर के ऊपर, इक्वेटर के उत्तर में है, मतलब क्या है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तर। अगर आप मैप में देखो दोस्तों तो ये आपको दिखेगा कि सर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, सर ये इक्वेटर हो गया जीरो डिग्री, इक्वेटर के ऊपर दोस्तों ये नॉर्थ है, इक्वेटर के नीचे दोस्तों ये साउथ है, तो साढ़े तेईस degree north Tropic of Cancer, साढ़े तेईस डिग्री साउथ ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, यानी ये कर्क रेखा है, ये कर्क रेखा है दोस्तों, और ये मकर रेखा है, ये दोस्तों मकर रेखा, ये क्या है बच्चों? मकर रेखा। इसके बाद देखोगे ये साढ़े छियासठ डिग्री ये आर्कटिक सर्किल है, क्या ये आर्कटिक है? आर्कटिक सर्किल है। और ये दोस्तों देखोगे आप तो ये साढ़े छियासठ डिग्री साउथ ये अंटार्कटिका सर्किल है, ये अंटार्कटिका सर्किल है दोस्तों। इसके बाद अब देखोगे जो नीचे जाएंगे हम साउथ में तो ये 90 डिग्री साउथ पोल, ये 90 डिग्री नॉर्थ पोल है ना, ये याद रखिएगा, ये कॉमन चीज है, ये कॉमन चीजें हैं, ये तो आपको याद रखनी चाहिए, जाननी चाहिए बच्चों, है ना। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी रहनी चाहिए, देख लीजिए। अभी लोग, निशांत क्या हाल है भाई, कैसे हो, गुड इवनिंग, नवरात्रि के हार्दिक बधाई शुभकामनाएं, रामनवमी के हार्दिक बधाई शुभकामनाएं, है ना। दोस्तों ये आप देखोगे कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु, अरे लोकसभा पूछा इक्कीस क्यों लगा रहे हो, अभी लोकसभा का चुनाव चल रहा है, तो लोकसभा का चुनाव पच्चीस साल चाहिए ना लोकसभा के लिए, इक्कीस साल किसके लिए, तो पंचायत, पंचायत प्लस नगरपालिका, पंचायत प्लस नगरपालिका, ये इक्कीस साल है बच्चे, जबकि अठारह साल ये वोटिंग एज है, वोटिंग वोटिंग एज, मतदान करने की आयु, और तीस साल की बात करें दोस्तों तो ये राज्यसभा, और विधान परिषद, और विधान परिषद। जबकि बच्चों ये याद रखिएगा 25 साल लोकसभा प्लस विधानसभा, प्लस विधानसभा, है ना। अभी लोकसभा का चुनाव है तो लोकसभा चुनाव में कौन कैंडिडेट खड़ा होगा? जिनका उम्र कम से कम 25 साल है, मिनिमम 25 इयर्स, मैक्सिमम आप कितना ही रख लो, भारत में मैक्सिमम नो बार, ठीक है। कौन सी नदी का उद्गम हिमालय के उत्तर भाग से है? Ganga, Yamuna, Kosi, Sindhu. Question number 6 बताओ। Which of the following river originates from the northern part of the Himalayas? Ganga, Yamuna, Kosi, Sindhu. Question number 6। कौन सी नदी का उद्गम हिमालय के उत्तर भाग से है दोस्तों, निकल करके आएगा? तो हिमालय के उत्तर भाग से की बात करें दोस्तों तो सिंधु है। मैंने आपको कई बार बताया कि तीन नदियां हैं जो हिमालय के उत्तर से निकलती है, यानी कहां से दोस्तों? तो हिमालय के उत्तर से ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय से निकलेंगी। तो कौन कौन आपको याद होगा, मैंने एक ट्रिक दिया था, बीआईएस मतलब पहले नंबर पे ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा, दूसरे पे दोस्तों सिंधु, इंडस, और तीसरे पे सतलज, तीसरे पे सतलज, तीसरे पे सतलज, है ना। तो ब्रह्मपुत्रा, इंडस और सतलज, ये याद रखिएगा। जबकि आप देखोगे गंगा कहां से निकलती है, तो सर गंगोत्री, गंगोत्री ग्लेशियर से जो उत्तराखंड में है। यमुना कहां से निकलती है? यमुनोत्री ग्लेशियर से, यमुनोत्री ग्लेशियर से उत्तराखंड से। और कोसी दोस्तों ये नेपाल से निकलती है। कहां से? नेपाल से निकलती है, जिसे हम बिहार का शोक कहते हैं क्योंकि बिहार में इंटर करती है नेपाल से, है ना। तो याद रखिएगा। आ जाइए आगे। कंप्यूटर के संबंध में हार्डवेयर शब्द का मतलब क्या है? कंप्यूटर के सख्त पुर्जे, कंप्यूटर का बाहरी हिस्सा, कंप्यूटर के भौतिक भाग या कंप्यूटर पर काम करने के लिए लगने वाले उपकरण। क्वेश्चन नंबर 7, what is meant by the term hardware in relation to a computer? Question number 7 क्या होगा बताइए। क्वेश्चन नंबर 7 बोलो साहब क्या निकल कर आएगा? चलिए कह रहे हैं फिजिकल पार्ट, चलिए देखते हैं। बिल्कुल, तो जिसे हम टच कर सकते हैं आसानी से, we can touch easily, वो फिजिकल पार्ट है, जैसे हम अपने बॉडी की बात करें, है ना।
हम अपने बॉडी की बात करें तो ये हमारा फिजिकल पार्ट है, लेकिन हम जो ऑर्गन हमारा जिसे हम टच नहीं कर सकते, जैसे हम फीलिंग्स, वो हमारा हार्ड सॉफ्टवेयर पार्ट है। तो वैसे ही इसमें है, जैसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, है ना, जैसे लैंग्वेज में Java, C plus, C plus plus, है ना, ये सब क्या है, ये सब सॉफ्टवेयर है। टच कर सकते हो क्या किसी को? कोई टच नहीं कर सकते हो, सॉफ्टवेयर है ये, है ना। तो ये याद रखिएगा। ये आप देख सकते हो दोस्तों कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को दो भागों में डिवाइड कर दिया। हार्डवेयर को तीन भागों में डिवाइड कर दिया गया। तो हार्ड-, हार्डवेयर में एक इनपुट डिवाइस होता है जिसमें keyboard, mouse, light pen, joystick, webcam, scanner, MICR, OCR, BCR, है ना। फिर सिस्टम यूनिट में एसएमपीएस, डीवीडी, मदरबोर्ड, टच तो कर सकते हैं, अंदर लगा होता है। फिर आउटपुट डिवाइस दोस्तों जो प्रोजेक्टर जैसे ये है जो आपके सामने दिख रहा है, स्पीकर जहां से आप सुन पा रहे होंगे जिस मोबाइल से आपको, है ना, एलसीडी, प्रिंटर, प्लॉटर, ये आउटपुट डिवाइस है। जबकि आप सॉफ्टवेयर की बात करें तो सॉफ्टवेयर को भी दो भागों में डिवाइड किया गया, किसमें किसमें, तो सर एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जो सिस्टम में लगा है, जैसे डॉस, डिस्क ऑपरेटिंग है ना सिस्टम, विंडोज, विंडोज 7, लिनक्स, यूनिक्स, और दोस्तों एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो हम अपडेट करते हैं, MS Office, Tally, Photoshop, AutoCAD, Corel, PageMaker, video editor. तो ये मुख्य रूप से हार्डवेयर सॉफ्टवेयर में डिवाइड करते हैं। इसी में से क्वेश्चन आएगा, इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस है, इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस है, इनमें से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है, इनमें से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा। पीडीएफ मिल जाएगा, आराम से समझ लेना बिल्कुल, ठीक है। ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में बताना कि सर चीजें नहीं समझ में आ रही है। मुगल काल में दोस्तों कोतवाल किसे कहते थे? सैनिकों की का अधिकारी, पुलिस अधिकारी, गांव का मुखिया, परगना का मुखिया। क्वेश्चन नंबर 8, who was called Kotwal in Mughal period? Mughal काल में कोतवाल किसे कहते थे? Officer of the troops, police officer, head of the village, head of pargana. Question number 8। चलिए, तो निशांत कह रहे हैं भाई सर पुलिस ऑफिसर है, बिल्कुल। देखते नहीं हम लोग बोलते हैं सैया भाई को, सैया भाई कोतवाल तो डर काहे का, मतलब भाई अब पुलिस ऑफिसर हो गया हमारा भाई तो अब डर काहे का। तो कोतवाल मतलब है दोस्तों पुलिस अधिकारी, कोतवाल मतलब पुलिस अधिकारी। आती है ना कहावत कि अब सैया भाई कोतवाल तब डर काहे का, ठीक है। आ जाइए आगे। कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल नहीं है? Kalibangan, Mohenjodaro, Lothal, Hastinapur. Question number 9। चलिए बताइए, दोस्तों आप देखोगे कि कौन सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल नहीं है दोस्तों, हस्तिनापुर ये नहीं है, जबकि कालीबंगा ये राजस्थान जुते हुए खेत का साक्ष्य मिलता है। मोहनजोदड़ो दोस्तों ये पाकिस्तान, और लोथल दोस्तों ये गुजरात इंडिया, है ना। तो हस्तिनापुर नहीं है। कौन है? हस्तिनापुर नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा रक्त समूह सार्वत्रिक दाता है, यूनिवर्सल डोनर है? A B A B O, question number 10। Which of the following blood group is the universal donor? निम्नलिखित में से कौन सा रक्त समूह जो ब्लड ग्रुप है वो यूनिवर्सल डोनर है? A B A B O, question number 10। दोस्तों आसान सवाल है, ओ है, अब इसमें ओ नेगेटिव, चलिए राहुल शाह कह रहे हैं ओ नेगेटिव, बहुत शानदार। और यूनिवर्सल रिसेप्टर की बात करेंगे, अंजलि जी क्या हाल है, कैसे हैं आप, कैसे मन रही है रामनवमी, बढ़िया। तो दोस्तों ये ए बी पॉजिटिव, ये यूनिवर्सल रिसेप्टर है। आप देखोगे तो मुख्य रूप से चार ब्लड ग्रुप है, ए बी ए बी और ओ, मुख्य रूप से चार ब्लड ग्रुप है ना। एक चीज याद रखिएगा दोस्तों कि जो ब्लड ग्रुप है इसकी खोज किसने की थी? <coughs> तो कार्ल लैंडस्टीनर ने, कार्ल लैंडस्टीनर ने ब्लड ग्रुप की खोज की 1900 ईस्वी में, इसीलिए दोस्तों 1930 में इन्हें चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार मिला था। आरएच फैक्टर की खोज किसने की थी? तो आप सर, सर जी कहां चले गए थे? राहुल आप तो बोले थे क्लास नहीं होगी जिसके कारण ही लेट हो गया। अंजलि जी एक्चुअली क्या था, हमें लगा कि, अ, छुट्टी होगी, तो पता चला नहीं केवल कॉलेज छुट्टी है, बाकी बात हम लोगों की छुट्टी नहीं है। इस कारण से आज 11 बजे वाले क्लास इसलिए नहीं हुआ कि थोड़ा पूजा वूजा किया है ना। बाकी बात कल से आपका जितने सारे क्लासेज हैं सब रेगुलर होंगे, सब रेगुलर होंगे, सुबह 11 बजे, फिर 6:30 बजे और रात 10 बजे। और आज वाली क्लास 8:30 बजे है, चैनल पे लगी है। आज की क्लास जो है वो 10 बजे वाली क्लास 8:30 बजे है, इसलिए 8:30 बजे रखा क्योंकि ना बहुत लेट हो जाता है पहुंचते पहुंचते, ठीक है। तो बिल्कुल 8:30 बजे जुड़िएगा आज, जरूर भूलना मत, है ना। मैं टेलीग्राम पे मैसेज कर दूंगा, इस चैनल के कम्युनिटी पे पोस्ट लगी हुई है, आप देख लीजिएगा। तो दोस्तों लैंडस्टीनर और वीनर ने आरएच फैक्टर की खोज की थी, याद रखिएगा। पश्चिमी समुद्र तटीय मैदान के सुदूर उत्तर भाग को क्या कहते हैं? मालाबार, कन्नड़, कोंकण, कोरोमंडल। क्वेश्चन नंबर 11। बाकी बात कल से आपकी सारी क्लासेस होंगी 11 बजे, फिर 6:30 बजे, फिर रात 10 बजे। बस आज भर केवल 8:30 बजे क्लास लगी है आपकी 10 बजे वाली क्लास, तो मिस मत करिएगा। दोस्तों पश्चिमी समुद्र तटीय मैदान के सुदूर भाग की बात करें दोस्तों तो इसे कोंकण तट कहते हैं। क्या कहते हैं? कोंकण। देखो लिख दिया आपको, क्या क्या हिंट दिया क्वेश्चन में, पश्चिम मतलब पश्चिमी तट की बात कहा, फिर कहा उत्तर भाग, देख लो मैं बहुत दिनों के बाद मिले हैं आप। राहुल, आप टेलीग्राम पे नहीं हो? टेलीग्राम चैनल पे हो ना, वहां तो लिंक डालते रहते हैं, कॉपी करते रहते हैं। टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लो, ठीक है। अब देखो ये मैप देखना तो दोस्तों कहा <clears throat> पश्चिम के उत्तर में। अब देखो ये पश्चिम है इधर, ये वेस्ट है और ये ईस्ट है। बोला पश्चिम के उत्तर में बोला तो पश्चिम ये बीचों बीच, उत्तर में काठियावाड़ और कोंकण, और अगर दक्षिण बोलता तो मालाबार, दक्षिण बोलता तो मालाबार, और अगर ये ईस्ट बोलता पूरब की, की बात करता तो पश्चिम बोलता तो कोरोमंडल तट, मतलब सॉरी पश्चिम नहीं दक्षिण बात करें, दक्षिण बोलता तो मालाबार, उत्तर बोला तो कोंकण, अगर दक्षिण बोलता पूरब में तो कोरोमंडल, और उत्तर बोलता तो उत्तरी सरकार ऑप्शन में होता, उत्कल का मैदान होता। ये चीजें याद रखिए। टोटल नाइन कोस्टल स्टेट हैं भारत में, जिसमें सबसे बड़ा आप देखोगे तो ये गुजरात है दोस्तों, ये सबसे बड़ा दोस्तों गुजरात है, है ना, दिख रहा है आपको? सबसे बड़ा अगर आप देखोगे दोस्तों तो ये गुजरात है। सबसे बड़ा क्या है? गुजरात। दिख रहा है आपको? सबसे बड़ा जो क्षेत्र है कोस्टल स्टेट में वो गुजरात है। सुबू शर्मा जी क्या हाल है, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करे, खुश रहें, मस्त रहें, है ना। कैसा रहा नवरात्रा आपका बताइए। ठीक है दोस्तों, यहां तक कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं। चलिए बढ़ते हैं आगे, आगे आगे। मुख्य न्यायमूर्ति को छोड़कर उच्चतम न्यायालय में अधिकतम जजों की संख्या कितनी होती है? पंद्रह, बीस, तीस, तैंतीस, क्वेश्चन नंबर बारह। चलो बताओ। तो दोस्तों आप देखोगे कि मुख्य न्यायमूर्ति को छोड़कर उच्चतम न्यायालय में जजों की संख्या तैंतीस, यानी तैंतीस प्लस एक। दोस्तों आपको याद होगा कि जब 1950 में जब सुप्रीम कोर्ट हमारा काम करना शुरू किया था, तब आपको याद होगा कुल जजों की संख्या आठ थी, यानी सात प्लस एक। फिर इसे अलग-अलग वर्षों में बढ़ाकर चौंतीस किया गया। अच्छा, जजों की संख्या को घटाना बढ़ाना ये किसके अधिकार में आता है, जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा <clears throat> कि जजों की संख्या को घटाना बढ़ाना ये किसके अधिकार में बच्चों? तो याद रखिएगा कि जजों की संख्या को घटाना बढ़ाना, जजों की सैलरी, यानी सारे कानून जो बनेंगे वो कहां बनेंगे? हमारे पार्लियामेंट में बनेंगे, संसद में बनेंगे दोस्तों। बनाने का अधिकार किसे है? संसद को है। सर जी बिहार एसएससी के लिए क्लास लाइए मिक्स्ड क्वेश्चन। राहुल रात दस बजे होती है बच्चे, रात 10 बजे आप जुड़िएगा जरूर, और वो रात 10 बजे वाली क्लास आज 8:30 बजे है, ठीक है। मिक्स्ड क्वेश्चन है, मजा आएगा आपको, 25-30 क्वेश्चन जबरदस्त होते हैं बिल्कुल, ठीक है। तो लो आ जाओ आगे। भारत में शासन करने वाले राजवंशों का निम्नलिखित में से कौन सा सही कालानुक्रम है? तुगलक, लोधी, सैयद, लोधी, तुगलक, सैयद, सैयद, तुगलक, लोधी या तुगलक, सैयद, लोधी। क्वेश्चन नंबर 13, ठीक है। रात 10 बजे रेगुलर होती है और सुबह 11 बजे बिल्कुल थ्योरी, तो आज 8:30 बजे है, आप सब जुड़िएगा जरूर। तो दोस्तों क्या होगा, आसान है यार, बिल्कुल सोचना नहीं है। अंजलि का, दशरथ का, जगेश का, सबका सही है, क्या बात है। राहुल का भी सही है, बहुत शानदार। तो बताया नहीं था हसीन मासू का साथ, वो तो प्राचीन भारत में है। ये क्या है? ए गुल खिलतू सैलो में कई बार बताया बच्चों, है ना। ए गुल खिल तू सैलो में, यही तो है। अब कहा सर सीक्वेंस, निशांत खुसरो बच्चे कैसे हो भाई? अब देखो का तुगलक, सैयद, लोधी, ये सबसे अंतिम है। अगर शुरुआत होता तो गुलाम, खिलजी, पांच राजवंश है। पहले पे गुलाम वंश, दूसरे पे खिलजी वंश, तीसरे पे तुगलक वंश, चौथे पे सैयद वंश, पांचवें पे लोधी वंश। कुल मिलाकर दिल्ली सल्तनत में कितने वंश बैठते हैं? तो पांच वंश गद्दी पर बैठा, जिसकी शुरुआत कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश के रूप में की और मैं यानी यहां से मुगल वंश की शुरुआत हो जाती है, है ना। दोस्तों एक चीज और याद रखना कि सबसे ज्यादा गद्दी पर बैठा तुगलक वंश, जो 1320 से 1414, और सबसे कम बैठता है खिलजी वंश, जो कहां से कहां तक? तो सर 1290 से 1320, 1320, ठीक है। तो ये बेसिक चीज है, इसे याद रखना चाहिए आपको, है ना। चलिए आ जाइए आगे। खिलाफत आंदोलन की शुरुआत किस मुद्दे पर हुई थी? <clears throat> Rowlatt act के अनुचित प्रावधान, तुर्की खलीफा पर अंग्रेजों की अनुचित संधि का लागू करना, हिंदू एवं मुसलमान के साथ असमान व्यवहार, स्त्रियों का अधिकार वंचित होना। क्वेश्चन नंबर 14 जरा बताओ। हाँ, सबसे लंबा अगर शासक की बात करें तो बहलोल लोधी, बिल्कुल करेक्ट है आप। बताओ खिलाफत आंदोलन की शुरुआत किस मुद्दे पे हुई थी? तो आपको याद होगा दोस्तों कि तुर्की के खलीफा को विश्व के मुसलमान उस समय अपना आइडियल मानते थे। तो जब फर्स्ट वर्ल्ड वार था 1914 से लेकर 1918 में फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा था, इस फर्स्ट वर्ल्ड वार में एक तरफ तुर्की था, एक तरफ ब्रिटिश थे, है ना। तो अंग्रेज क्या चाहते थे? पूरे विश्व पर कब्जा।
तो तुर्की को भी वो लपेटे में लेना चाहते थे और विश्व के मुसलमान जो थे उसे भारत के भी मुसलमान थे, वो अपना आइडियल मानते थे। तो कहा भाई हम तभी समर्थन करेंगे जब आप तुर्की के खलीफा के साथ कुछ अनुचित व्यवहार नहीं करोगे। तो बोला ठीक है। इसीलिए भारत में खलीफा से खिलाफत चला, क्योंकि वो अपने बात से मुकर गए थे, है ना। तो खलीफा से बना है खिलाफत आंदोलन, याद रखिएगा। खिलाफत आंदोलन को लीड किसने किया था दोस्तों? अली ब्रदर, आपको मैंने कल पढ़ाया है, अली ब्रदर, अली ब्रदर। मुख्य रूप से देखोगे तो कौन कौन? मौलाना मोहम्मद अली, मौलाना, मौलाना मोहम्मद अली एंड शौकत अली, एंड, एंड शौकत अली दोस्तों। कौन है बच्चे? शौकत अली। कब शुरू हुआ था आपको याद होगा? 1919 में, 1919 में, जिसमें गांधी जी ने भी समर्थन किया था। हाँ, इसीलिए तो गांधी जी को कैसर हिंद की उपाधि मिली थी, क्योंकि गांधी जी ने कहा था कि फर्स्ट वर्ल्ड वार में हम अंग्रेजों को समर्थन करें। इसलिए कहा था ना कि देखो अगर अंग्रेज हार जाते तो कोई दूसरी शक्ति आ जाती यहां पर, फिर हमें उनसे लड़ना पड़ता। तो गांधी जी उस समय गलत नहीं थे, ठीक है, याद रखिएगा। आ जाइए आगे। ध्रुव तारा के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? क्वेश्चन नंबर 15 बताओ बच्चे क्या होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 क्या निकल कर आएगा, चलो बताओ। क्वेश्चन नंबर 15, 15 क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 15, 15 कि ध्रुव तारा के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? उसे सप्तऋषि की सहायता से ढूंढा जा सकता है, वह हमेशा उत्तर की ओर दिखाई पड़ता है, आधुनिक तकनीक के आविष्कार के पहले इससे नौकायन में सहायता मिलती थी, दक्षिणी गोलार्ध में दिशा पहचानने में वह बहुत मददगार है। क्वेश्चन नंबर 15। गिरजा शंकर शर्मा क्या हाल है भाई, कैसे हो आप, कैसे हो भाई? बढ़िया। याद रखना जितने सारे बच्चे जुड़े हैं, आज रात 10 बजे वाली क्लास 8:30 बजे होंगी, चैनल में लगी है 8:30 बजे, आप जाके नोटिफाई कर लेना, लाइक कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशन बिल्कुल पहुंचे 8:30 बजे। फिर मत बोलना सर आपने बताया नहीं बच्चे, है ना। तो क्या होगा सर, बहुत आसान है कि दक्षिणी गोलार्ध में दिशा पहचानने में बहुत मददगार है। ये क्या, अरे पूछा सही नहीं है, सही नहीं पूछा आपसे, पूछ रहा है सही नहीं है, आप सही बता रहे हो। इसलिए कहते हैं सवाल थोड़ा ठीक से पढ़ना पड़ेगा। देखो सब सॉरी लिख रहे हैं, अंजलि लिख रही है सॉरी, निशांत लिख रहे हैं सॉरी, है ना। नहीं नहीं दशरथ आज, अ, थोड़ी सी ना पूजा वूजा करने के लिए चले गए थे नौमी को, इसलिए आज 11 बजे नहीं हुआ। कल से आपकी सारी क्लासेस रेगुलर होंगी बिल्कुल टाइम पे। इसलिए कहते हैं कि ऑप्शन से जल्दी ना क्वेश्चन को पढ़ो, यही गलती करोगे पेपर में कि जल्दी जल्दी लगाओगे तो जब भी आप एग्जाम देने जाओ तो क्वेश्चन को ना अच्छे तरीके से पढ़ना, ठीक है। तो ध्रुव तारे के बारे में क्या सही नहीं है दोस्तों, तो दक्षिणी गोलार्ध में दिशा में पहचानने बहुत मददगार है। सप्तऋषि के सहायता से ढूंढा जा सकता है, हमेशा यह नॉर्थ की ओर रहेगा और आधुनिक तकनीक के आविष्कार के पहले इससे नौकायन में सहायता मिलती थी। डायरेक्शन बताता था ना ये।
ठीक है, आ जाओ आगे। जो मशरूम हम खाते हैं वह मूलतः क्या होता है? Fungus, algae, bacteria, yeast. Question number 16, चलिए बताइए। बिल्कुल, अरे शर्मा जी आप जितने सारे बच्चे हैं हमारे दिल में रहते हैं, है ना, तो बिल्कुल आप बार बार ऐसा ना करो कि सर पैर छू छूकर छू रहे हैं। आपने एक बार प्रणाम कर दिया, आपका दिल से बिल्कुल हमने स्वीकार कर लिया। ब्लेसिंग हमारा हमेशा आपके साथ है। आप जब जबरदस्त तरीके से तैयारी करिए, कोई प्रॉब्लम हो तो मैसेज करिए, हम आपके साथ हमेशा खड़े हैं। जब क्लास लेते थे तब भी जवाब मिलता था मेरा टेलीग्राम पे, जब क्लास ले रहे हैं तब भी, जब क्लास नहीं लेते थे तब भी, है ना। तो जो मशरूम खाते हैं दोस्तों हम कवक बोलते हैं, फफूंद बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फंगी। जब हिंदी ना समझ में आए आप बिल्कुल इंग्लिश देखिए, हिंदी में इसे हम कवक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कवक बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? कवक बोलते हैं। दोस्तों याद रखिएगा कि जो फंगी है उसके अध्ययन को हम माइकोलॉजी बोलते हैं, माइकोलॉजी, और शैवाल के अध्ययन को फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी बोलते हैं, और बैक्टीरिया के अध्ययन को बैक्टीरियोलॉजी। अंजलि जी मैंने यही कहा कि जितने सारे बच्चे हैं जो अपना बेस्ट लगा रहे हैं अपने फ्यूचर को बनाने में, बाबा सब उनका कल्याण करें, है ना, उनकी मनोकामना पूर्ण करें। तो फिर हम सब फिर उनके तरफ से हम मिठाई प्रसाद जो है लेकर आएंगे। बाकी बात मैंने तो यही कहा कि सब सबका कल्याण हो, हमारा भी कल्याण हो, और हर महीने आप बुला लीजिए मुझे ताकि दर्शन करने के लिए आ जाए, है ना। क्योंकि जब देखो जब पास में है तो हर महीने बुला लीजिए। हाँ बिल्कुल, वही तो मैंने कहा कि जो भी आप एग्जाम की तैयारी करते हैं बिल्कुल आपका हंड्रेड परसेंट हो, आप अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, बाकी बात बालाजी महाराज ऊपर में बैठे हैं, है ना। चलिए आ जाइए दोस्तों, ये आप देख सकते हो इसमें क्लोरोफिल नहीं होता इसलिए ये व्हाइट होता है। चलिए पवन जी आप लास्ट कर गए, ये तो अब क्लास लास्ट हो रहा है, लेकिन फिर आज साढ़े आठ बजे आप जरूर जुड़िएगा। साढ़े आठ बजे क्लास होगी आपकी, रात दस बजे वाली क्लास, दस बजे वाली क्लास कितने बजे होंगी? दस बजे वाली क्लास दोस्तों साढ़े आठ बजे होंगी। कितने बजे होंगी? साढ़े आठ बजे, ठीक है। दस बजे वाली क्लास साढ़े आठ बजे होगी आज। आज दोस्तों, आज आज दस बजे वाली क्लास साढ़े आठ बजे होगी, बाकी बात रेगुलर दस बजे होगा। इसमें कुछ कैरेटिन होता है, हाँ बता रहे शर्मा जी बिल्कुल। एक्चुअली क्या है दोस्तों कि इसमें ना आप देखोगे कि इसमें क्लोरोफिल नहीं होता है तो इसमें काइटिन होता है। क्या होता है दोस्तों? काइटिन। काइटिन क्या होता है? वो जमा होता है, भोजन के रूप में अकुमुलेट करता है। इसका सेल वॉल काइटिन का बना होता है, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, चलिए, हिमालय का तराई क्षेत्र कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सत्रह। हिमालय की पादगिरी, हिमालय की दो पर्वत श्रृंखलाओं के बीच का घाटी क्षेत्र, हिमालय के दक्षिण का दलदल प्रदेश जहां नदियां फिर प्रकट होती है, या हिमालय के ऊपरी भाग। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। चलो बताओ दोस्तों, आपको याद होगा कि हिमालय की तराई की बात करें तो वो दलदल प्रदेश जहां नदियां फिर से प्रकट होती है, जहां नदियां फिर से निकलती है। Option number C, option number C. Himalaya का तराई क्षेत्र वो क्षेत्र है जहां दलदल है, कीचड़युक्त स्थान है, जहां नदियां फिर से प्रकट हो जाती है। तो आप इमेज के जरिए देख सकते हो, ये देखो क्या बोला, तराई के बाद का क्षेत्र बोला है। ये हिमालय है, भाबर है और ये तराई वाला भाग है, और यहीं से नदी निकलेंगी तो नदियां अपने साथ दो मिट्टी लेकर आती है, बांगर और खादर। तो दोस्तों खादर ये नई मिट्टी है, बांगर ये ओल्ड मिट्टी है, तो क्या जलोढ़ मिट्टी, और ये आपको नदी घाटी दिख रहा होगा आपको। देखो हमारी टेक्निकल टीम ने क्लास का लिंक शेयर कर दिया, तो आप उस क्लास को क्लिक करके अभी नोटिफाई कर लीजिएगा, लाइक कर देना क्लास को ताकि मैसेज पहुंच जाए आपके पास। ठीक है, ठीक है बाबू, ठीक है बुआ, चलो आ जाओ आगे। निम्नलिखित में से किसे कभी भी भारत का प्रधानमंत्री नहीं बनाया गया? आसान सवाल है। के कामराज, गुलजारीलाल नंदा, चरण सिंह, चंद्रशेखर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। नदियां निकल कैसे जाती है? अरे मिट्टी है ना। अब देखो जैसे ये देखो, ये, ये वाली देखो, यहां से नदियां निकल रही है, ये पहाड़ के चट्टान है, तो पहाड़ किसे निकलते नहीं है, तभी तो आपका वाटरफॉल बनता है। वाटरफॉल कैसे बनेगा, जलप्रपात कैसे बनेगा, है ना? क्लियर है? चलो आ जाओ। तो दोस्तों ये के कामराज हैं जो प्रधानमंत्री नहीं बने। दोस्तों ये तमिलनाडु के मुख्यमंत्री थे, तमिलनाडु के सीएम थे, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री थे, याद रखिएगा, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री थे, है ना। आप देख सकते हो ये पूरे प्रधानमंत्री का जो लिस्ट आपके सामने है, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू दोस्तों सबसे उन्नीस सौ सैंतालीस से छियासठ है, लाल बहादुर शास्त्री उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ छियासठ है दोस्तों, है ना, ये आप दिख रहा होगा आपको। फिर उन्नीस सौ छियासठ दो टर्म इंदिरा गांधी का पहली महिला प्रधानमंत्री और पहली भारत रत्न पाने वाली मोरारजी देसाई सबसे ओल्ड एज प्रधानमंत्री दोस्तों। फिर चौधरी चरण सिंह आपको दिखेगा जो किसान दिवस मनाते हैं, है ना। फिर राजीव गांधी सबसे युवा प्रधानमंत्री दोस्तों, ठीक है। फिर आपको दिख रहा होगा चंद्रशेखर, फिर आपको दिख रहा होगा पीवी नरसिम्हा राव, फिर अटल बिहारी वाजपेयी जो सबसे कम दिनों के प्रधानमंत्री, फिर H D Deve Gowda, I K Gujral, Manmohan Singh और मोदी जी 2014 से 2019, 2024। अब देखते हैं आगे कौन होंगे, आगे कौन होंगे, ठीक है। चलिए आज का अंतिम सवाल करते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। कुतुब मीनार के सामने जो लौह स्तंभ है वह संभवतः इसके शासनकाल में बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या होगा जरा बताइए। Qutubuddin Aibak, Chandragupta, Khizr Khan, Sher Shah. Question number उन्नीस। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, तो दोस्तों the iron pillar in front of Qutub Minar was probably built during the reign of क्या होगा? ऐबक कैसे लगाओगे? अरे चंद्रगुप्त है, क्या कहा देखो फिर गलती कर रहे हो। कुतुब मीनार के सामने जो लौह स्तंभ है, आपसे गलती करा दिया ना सेटर। अगर केवल आयरन पिलर बोलता, लौह स्तंभ बोलता तो आप लगाते। आपसे क्या पूछा? लौह स्तंभ के बारे में, कुतुब मीनार के बारे में नहीं पूछा। ये पूछा क्या कुतुब मीनार? चंद्रगुप्त सेकेंड जो विक्रमादित्य के नाम से जाना गया। अगर पूछता ना कुतुब मीनार के बारे में तो आप लगाते चंद्र कुतुबुद्दीन ऐबक, है ना, गलती कर बैठे आप। राजा रवि वर्मा किसके लिए जाने जाते हैं? आज का अंतिम सवाल है। सर चंद्रगुप्त टू होता फिर नहीं, कोई कोई इशू नहीं। जब वन नहीं है, जब चंद्रगुप्त वन नहीं है तो आप अंडरस्टूड हैं, तो आप जानेंगे। नन ऑफ this भी ऑप्शन नहीं है, नन ऑफ this था नहीं था, चंद्रगुप्त फर्स्ट था नहीं था, तो फिर आप ये तो अंडरस्टूड है ना। राजा रवि वर्मा की बात करें दोस्तों तो सर ये चित्रकारी के लिए और इनका संबंध केरल राज्य से है, इनका संबंध केरल राज्य से है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का सेशन। फिर से हम बता दें कि आज रात दस बजे, आज लिख दे रहे हैं कि रात दस बजे वाली क्लास, रात दस बजे वाली क्लास आज के लिए, आज के लिए साढ़े आठ बजे होगी, साढ़े आठ पीएम, पीएम पर होगी, ठीक है, मिस मत कीजिएगा, ओके। हाँ मेहरौली स्तंभ बोलते हैं, बिल्कुल सही है आप, बिल्कुल सही है। तो याद रखिएगा कि रात दस बजे वाली क्लास केवल आज के लिए दोस्तों, केवल आज के लिए साढ़े आठ बजे पर होगी। तो मिलते हैं रात दस बजे, जिसमें हम देखेंगे अपन तीस चालीस क्वेश्चन जो भी होगा रैपिड फायर बोर्ड में आज, है ना। चलिए तब तक अपना ख्याल रखिए, अच्छे से सेलिब्रेट करिए रामनवमी। और फिर से हम कहेंगे कि भगवान राम आपकी जितनी सारी अच्छाएं मतलब हैं इच्छा, सर थ्योरी हिस्ट्री की थ्योरी लाइए। शुभम अभी पॉलिटी की थ्योरी पढ़ा रहे हैं बेटा, दोपहर ग्यारह मतलब सुबह ग्यारह बजे, तो पॉलिटी खत्म हो जाएगी ना, तो फिर हम हिस्ट्री शुरू कर देंगे वहां। तो आप ग्यारह बजे जरूर जुड़ो ताकि पॉलिटी खत्म हो तो फिर हिस्ट्री शुरू करेंगे हम। हाँ लाइट नहीं होगा ना प्रोसेशन अभी, इस कारण से लाइट नहीं होगा। तो मिलते हैं दोस्तों रात साढ़े आठ बजे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।